नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका AR React के एक और नए एपिसोड में। तो दोस्तों आपको बता दूं कि Saudi arabia में अब alcohol अलाउड है, यानी कि आप वहां पर लोग ड्रिंक कर सकते हैं। तो आप लोगों को पता होगा कि जो भी जितने भी इस्लामिक कंट्रीज़ हैं और जो इस्लामिक जो जो रिलीजन है उसमें शराब पीना हराम है, यानी कि आप शराब नहीं पी सकते अगर आप एक मुसलमान हैं तो। लेकिन सारी जितनी भी मुसलमान कंट्री हैं वो इसको फॉलो तो बिल्कुल भी नहीं करती हैं। अब जो खालिस मुसलमान हैं सऊदीया वाले, उन्होंने कहा भाई जब तुम लोग नहीं मान रहे हो तो हम क्यों हमारे इधर लोगों को रोकें, तो उन्होंने भी अलाउ कर दिया। तो इस पर जो मिर्ची लगी है ना, अब बहुत लोगों को लगी होगी, लेकिन सबसे ज़्यादा जो मिर्ची लगी है वो है पाकिस्तानियों को, जो खुद दोस्तों दिन रात शराब में डूबे रहते हैं और अब यहाँ पर इनको जो है मिर्ची लग रही है सऊदीया के इस फैसले से। तो वो हम देखेंगे इस वीडियो में। लेकिन उससे पहले मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है, अगर आप कुछ भी इंप्रूवमेंट चाहते हैं तो comment में लिख सकते हैं, अदरवाइज आप comment में जय श्री राम भी लिख सकते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और जानते हैं कि पाकिस्तानियों का क्या रिएक्शन है इस फैसले पर कि सऊदीया में अब से शराब अलाउ जो है अलाउ अलाउ कर दी गई है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, फिर मिलते हैं वीडियो के लास्ट में।
अब अपने नॉन मुस्लिम डिप्लोमेट्स के लिए alcohol इंपोर्ट करेगा। अगर हम बात करें Saudi arabia की तो मदीना मुनव्वरा की वजह से Saudi arabia तमाम मुसलमान ममालिक के लिए बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है। इसी मुद्दे पर हमसे बात करने के लिए सर शाहिद अली नईम मौजूद हैं, जो कि एक पाकिस्तान के सीनियर जर्नलिस्ट होने के साथ साथ प्रोफेसर भी हैं। इस सारे मामले पर इनका क्या कहना है, आइए जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप?
वालेकुम अस्सलाम। मैं बिल्कुल ठीक, आप ठीक हैं?
अ, सर बहुत शुक्रिया कि आपने अपना कीमती वक्त निकाला। सर क्या कहेंगे, Saudi arabia ने alcohol अलाउ कर दिया है, कितना बड़ा इकदाम है ये उनका और इससे क्या इम्पेक्ट जाएगा?
Thank you so much for having me. सबसे पहले यह है कि इस इक़दाम को, Saudi अरब के इस इक़दाम को देखने के दो तरीके हैं, दो ज़ावियों से हमने देखना है।
ठीक है,
एक बहैसियत मुसलमान कि उस सरज़मीन की अहमियत हमारे लिए कितनी है, और दूसरा ज़ाविया आप देखें कि पूरे दुनिया के अंदर हर मुल्क के पास एक विजन, एक तरक्की का एक अंसर पाया जाता है।
क्या है? हम्म,
2016 के अंदर मोहम्मद बिन सलमान ने विजन 2030 दिया।
हम्म,
उस विजन के तहत इसने मुल्क के अंदर ख़वातीन को गाड़ियाँ चलाने की इजाज़त दी।
सही,
इसी विजन के तहत मेल फीमेल्स को मिलने की इजाज़त दी कि वो मिल सकते हैं, बात कर सकते हैं, ठीक है।
ठीक है,
अब इसी तरह ब्लू सिटी का उन्होंने वहाँ पे कॉन्सेप्ट दिया, टेक्नोलॉजी का नंबर वन सिस्टम वहाँ पे लाने की उन्होंने बात की विजन 2030 के तहत।
सही,
एक एंगल ये है इसको देखने का, जबकि दूसरा बीइंग मुस्लिम में देखूं तो जहाँ से एक हाजी हज करके आए या उम्रा करके आए और हमारे लिए आब जमज़म ले आए, तो हम कहते हैं यार इसको नेक नियति से पियो, क्योंकि ये बहुत ही साफ शफाफ और ख़ास अहम और इंतहाई अहमियत के हामिल एक जगह से आया हुआ है, तो अहमियत हमारी वहाँ बढ़ जाती है।
हम्म, हम्म,
अगर मैं इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से देखूँ तो इस इक़दाम को मैं सरासर कंडेम करता हूँ कि आपको वहाँ पे ये अलाउ नहीं करना चाहिए, क्योंकि आज डिप्लोमेट्स के लिए आपने अलाउ किया है, कल पूरी आवाम के लिए आप अलाउ करेंगे।
सर अब यूएई को देख लें, अगर हम यूएई की बात करें तो यूएई में भी शराब जो है वो आम है, वहाँ पे क्लब्स भी हैं, तो क्या मतलब है यूएई ने डेवलपमेंट नहीं की?
ठीक है,
क्या यूएई ने तरक्की नहीं की? यूएई भी एक इस्लामिक कंट्री है, लेकिन उसके बावजूद भी आप देख लें वहाँ पे बार्स हैं, क्लब्स हैं, वहाँ पे खुलेआम जो है शराब बिकती भी है, लोग पीते भी हैं। हालांकि यूएई भी एक इस्लामिक कंट्री है ना, तो क्या उस पर भी हम यही कहेंगे?
देखिए, अगर आप यूएई से पहले सऊदी अरब की अगर बात करें तो ये कब बैन हुआ था? उन्नीस सौ इक्यावन के अंदर शाह अब्दुल अजीज़ के बेटे ने शराब पीने के बाद एक डिप्लोमेट को, जो फॉरेन कंट्री से डिप्लोमेट को कत्ल किया हुआ था, शराब पी हुई थी, उसने गोली चलाई और वो कत्ल हो गया। उसके बाद सऊदी अरब के अंदर ये शराब का कॉन्सेप्ट बेचना, सेल करना या बनाना टोटली बैन हो गया। ठीक है, एक चीज़ वो है। उसके बाद अब आके इन्होंने डिप्लोमेट्स के अलाउ किया है, तो माइट बी पॉसिबल कि अपना विजन ट्वेंटी थर्टी के तहत जहाँ पे इन्होंने टूरिज्म को फ़रोग देना है, तो वहाँ पे हो सकता है हो सकता है कि इन्होंने सबसे ज़्यादा, क्योंकि फॉरेनर्स आते हैं तो वहाँ पे टूरिज्म ज़्यादा होता है, और हमारी कोशिश आती है कि लोकल से जितना भी आप करें तो आप इतना नहीं कमा सकते रेवेन्यू। इसी तरह forty to fifty percent tourist से सऊदी अरब कमा रहा होता है, रेवेन्यू जनरेट कर रहा होता है। तो अगर वो गोरा वहाँ पे आ जाए, फॉरेनर वहाँ पे आ जाए, तो उनकी ये आ, कोशिश और ख्वाहिश होती है कि मुझे सुबह शाम दोपहर मतलब एनी टाइम में जब दिल करे मैं पीऊँ। अगर यहाँ पे आप अलाउ नहीं करेंगे तो वो आना बंद करेंगे। तो विजन ट्वेंटी थर्टी को मद्देनज़र रखते हुए जो एम बी एस ने एक फैसला किया है कि जहाँ पे आपके पास डिप्लोमेट्स के लिए अलाउ करें, तो उसने अपने मुल्क के खातिर किया हुआ है, उसने अपनी जी डी पी की खातिर किया हुआ है, उसने अपनी डेवलपमेंट की खातिर किया हुआ है। इसको अगर देखा जाए इंटरनेशनल सतह पर तो ये टूरिस्ट के लिए अच्छा सपोर्ट बनता जा रहा है। आप आप देखें कि आपका जो यूएई है वो एक बहुत अच्छा टूरिज्म स्पॉट बन गया है। और इसी तरह दुबई को देखें, दुबई की क्या तारीख थी और आज कहाँ से कहाँ पहुँच गया हुआ है। गोल्डन टेम्पल तक ये बनाने की ये बात करें, बल्कि आधे से ज़्यादा बन भी चुका है, लेकिन एंड ऑफ द डे आपके पास आपका मुल्क इंपॉर्टेंट है। एम बी एस का विजन है, मैं उसकी रिस्पेक्ट करता हूँ, मैं उसकी कदर करता हूँ। और पाकिस्तान और सऊदी अरब के ताल्लुकात वैसे बड़े बेहतर हैं, और इसी तरह सऊदी अरब के और दीगर मुल्कों के ताल्लुकात उससे भी बेहतर हैं। अमेरिका के साथ बहुत अच्छे हैं, सऊदी अरब के साथ वो अपने ताल्लुकात माजी में बना चुका है, अब मजीद बेहतर कर रहा है।
लेकिन अब ये देखें ना कि दुनिया जो है वो तमाम ममालिक की अगर हम बात करें तो पूरी दुनिया काफ़ी प्रैक्टिकल हो गई है। आपने बात की टूरिज़्म की कि उन्हें टूरिज़्म के लिए alcohol जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर अब हम बात करें पाकिस्तान की तो पाकिस्तान में भी alcohol बिकता है, सरेआम नहीं बिकता लेकिन बिकता है। ये बात आप भी जानते हैं और मैं भी जानती हूँ। यहाँ के काफ़ी जो वीआईपी होटल्स हैं वहाँ पे आपको alcohol मिलेगा, शराब मिलेगी, बियर मिलेगी। इसके अलावा आप मुझे बताएं, क्या मुसलमान शराब नहीं पीता पाकिस्तान में? पीता है, लेकिन हम मुनाफ़िक़त के साथ पीते हैं ना, हम पीते हैं लेकिन किसी को बताते नहीं। अब आप देखें कि पाकिस्तान में हर साल मिलियन ऑफ डॉलर की जो शराब है वो इंपोर्ट होती है और उसको हम डाल देते हैं अपनी क्रिश्चियन कम्युनिटी के कोटे में। अब आप मुझे बताएं कि अगर हम क्रिश्चियन कम्युनिटी की बात करें तो यहाँ पे उन्हें क्या राइट्स मिल रहे हैं, कितनी डेवलप है हमारी क्रिश्चियन कम्युनिटी, आपको भी पता है। जाहिर है मिलियन ऑफ डॉलर की शराब, alcohol वो तो इंपोर्ट नहीं कर सकते, ना उनकी पॉकेट इजाज़त देती है, तो वो कहाँ जाती है? और ये वो alcohol है जिसका टैक्स भी नहीं है, जिसको आने पर टैक्स भी नहीं लगता।
ये बात आपकी बिल्कुल दुरुस्त है कि पाकिस्तान के अंदर ओपनली कोई नहीं पीता, ठीक है, लेकिन इसकी तारीख है।
हाँ।
भुट्टो दौर में शराब पे बैन लगा हुआ था, तो इसी तरह पार्लियामेंट या पार्लियामेंट के बाहर किसी किसी ने भुट्टो से पूछा आप भी शराब पीते हैं, तो उन्होंने कहा कि यार दो घूंट लगाने से कुछ नहीं होता।
हम्म।
मैं ठीक है बैन की, अब दूसरी तरफ ये बात कर रहे हैं, तो हमारे सियासतदानों को ये हिपोक्रेसी का जो कॉन्सेप्ट है ना, इसको फ़रोग़ नहीं देना चाहिए।
अच्छा।
बैन है तो मुकम्मल बैन हो। इसी तरह आप देखें कि रिसेंटली ये एक हमारे पुलिस कांस्टेबल थे, वो कोई पानी पी के इस तरह की बातें नहीं कर रहे थे, या चाय पी के पानी इस तरह की बातें नहीं कर रहे थे, ठीक है, उन्होंने पी रखी थी, उन्होंने वही पी रखी थी जिसका हम जिक्र कर रहे हैं।
हाँ। और सर हमारा मीडिया ही सरेआम इन लोगों को बेनकाब करता है कि दिन दिहाड़े हमारे पुलिस ऑफिसर पुलिस की वर्दी पहने हुए शराब लेकर जा रहे हैं और हमारा पाकिस्तान का मीडिया इस तरह के प्रोग्राम सरेआम करता है, इस तरह के छापे सरेआम हमारे पुलिस ऑफिसर हमारे जो कह रहे हैं रखवालों के ऊपर ये लोग छापे मारते हैं।
लेकिन बिल्कुल नियो टीवी का है, मैं मन चैनल का मैं बताता हूँ, नियो टीवी के प्रोग्राम में उनको बेनकाब किया था। उन्होंने बताया, सिर्फ ये बता दे कि कहाँ लेके जा रहे हैं, जी वो सांप के लिए लेके जा रहे हैं। तो ये जो सांप वाली हरकतें हैं ना, अपनी दूर रखें। अगर हम बहैसियत मुसलमान सऊदी अरब का डिप्लोमेट्स के लिए शराब खोलने या शराब देने का या एक घूंट दो घूंट जितना भी उनको देने की अगर बात को कंडेम कर रहे हैं ना, तो सबसे पहले अपने आप को देखें। ये जो सांप बन के शराब मंगवा रहे हैं, शराब पी रहे हैं, जो पब्लिकली आप नहीं कर सकते हैं, that's you know that's not even allowed in your constitution कि आप शराब को फ़रोग़ दें। ये भुट्टो दौर में बैन हुआ है, लेकिन आप uh, असल में देखा जाए तो आप छुप के पी रहे हैं। This is very clear, क्योंकि नजर आ जाता है। एक कांस्टेबल पी के इस तरह की बातें कर रहा होता है, बड़ी अजीब सी वो गालियां दे रहा है या नंगी नंगी गालियां दे रहा है, which is not even allowed. दूसरी तरफ वो अगर प्रोग्राम में देखा जाए तो प्रोग्राम में वो बेनकाब हो रहे हैं। तो अगर आप सऊदी अरब को कंडेम कर रहे हैं तो सबसे पहले अपने आप को कंडेम करें।
यहाँ के सिस्टम को कंडेम करें। छुप के आप पी रहे हैं, सरेआम पी के आप दिखाएं, नहीं है तो पार्लियामेंट के अंदर दोबारा लॉ लेके आएं कि न न बनाने का आपको इजाज़त हो, न बेचने का इजाज़त हो, ना इंपोर्ट करने का हो, ना एक्सपोर्ट करने का हो, टोटली बैन हो। लेकिन ऐसा नहीं, ऐसा करना बिल्कुल ही मुमकिन नहीं है इनके लिए, क्योंकि फॉरेन टूरिस्ट भी यहाँ पे आते हैं, दे डू आस्क। आप अच्छे अच्छे hotel, five star six star hotels में आप जाएंगे तो वहाँ पे they do have bars, bars का कॉन्सेप्ट वहाँ पे है। तो वो एनी टाइम, वो जाहिर बात जब गोरा यहाँ पे आ जाएगा तो एक दफ़ा तो कहेगा ना कि यार दिल कर रहा है मैं पी लूँ, तो आप हम उसको पानी पिलाएं, मिनरल वाटर पिलाएं, उसको चाय पिलाएं, तो उन्होंने जिस चीज़ की उनको तलब है वो वो डेफिनेटली वो करेगा। तो इसलिए जिस हद तक बड़े बड़े होटलों में अगर अलाउ है तो देखना चाहिए कि क्या परमिट उनके पास है नहीं है, क्या उनको गवर्नमेंट अलाउ किया नहीं किया, ये आप देखें। उसके बाद शराब आप बेचें, अगर अलाउ है तो आप सरेआम बेचें, अगर नहीं है तो आप छुप के क्यों पी रहे हैं? ये हिपोक्रेसी है।
सर, कुछ अर्सा पहले भी एक खबर निकल कर सामने आई थी कि ग्वादर के करीब जो है चाइनीज़ ने एक काम शुरू किया था, शायद उन्होंने चाइनीज़ बियर के कोई गोदाम बनाए थे, वहाँ पे फैक्ट्रियाँ बनाई थी और बाद में हमारी किसी जमात की जानिब से उस पर प्रोटेस्ट किया गया। पता नहीं अब वो मिल रही है नहीं मिल रही, लेकिन उस पर काफ़ी ववेला मचा था। क्या कहेंगे इस हवाले से आप?
देखें, पाकिस्तान के अंदर जब तक आपकी पार्लियामेंट से कोई कानून बन के ना आए तब तक हम कोई बात नहीं कर सकते किसी भी बात पर, ठीक है, और किसी भी इकदाम को हम सराह भी नहीं सकते हैं। अब ग्वादर के अंदर क्योंकि चाइनीज़ अथॉरिटी है तो दीगर मुल्कों की तरह चाइनीज़ भी पीते हैं, तो वो शौक़ रखते हैं, ठीक है। तो अगर वो पीते हैं तो उन्होंने कहा चलो बना के पीते हैं, हम बार बार हम मंगवाएं, उन्होंने कहा नहीं हम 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 बनाते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो इसी तरह हमारे जमात इस्लामी के एक मेंबर को ये सारी बातें खबरें आई जाती हैं, तो वो खबर पहुंच गई वहाँ पे, खबर पहुंच गई तो उन्होंने फिर इस पे इन्वेस्टिगेशन किया, तो उनको ये बिल्कुल क्लियर हो कि हाँ भाई ये कर रहे हैं। उन्होंने कोई हफ्ता दस दिन एहतजाज किया, उसके बाद उसको बंद करवाया। ज़राए ये कहते कि वो बंद हो गया ये। इसी तरह ये तो एक किस्सा है, मैं दूसरा बता दूँ, जमशेद दस्ती को तो आप जानते ही होंगे, हमारे पार्लियामेंटेरियन रहे हैं। तो जमशेद दस्ती ने, क्योंकि पार्लियामेंट में वो थे, तो पार्लियामेंट के हर सुबह वो जब देखते थे कि पार्लियामेंट से निकलते हुए अपने रूम से, हॉस्टल से निकलते हुए देखे हर रूम के बाहर ही पड़े होते, उनके अल्फाज में, मैं अपनी बात नहीं कर रहा, ठीक है। जमशेद दस्ती ने वीडियोस बनाई, क्योंकि मेन स्ट्रीम मीडिया पे वो बात आई नहीं, क्योंकि एम्बेरसमेंट होनी थी इनको, तो वहाँ उन, उन पार्लियामेंट के गेट्स के बाहर बोतलें पड़ी होती थी, उन्होंने वीडियोस बनाए, उन्होंने मेन स्ट्रीम मीडिया को दिया, वो चीज़ उन्होंने बाय नहीं की, उस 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 स्पेसिफिक कंटेंट को कंज्यूम नहीं किया, नहीं आपके व्यूअर ने, तो उसने सोशल मीडिया के थ्रू इस चीज़ को फैलाया कि हाँ भाई हमारे पार्लियामेंटेरियंस ये सारा कुछ कर रहे हैं। तो अगर आपके पार्लियामेंटेरियंस इस गलीज हरकत से बाज नहीं आएंगे तो आप कैसे कह सकते हैं कि सऊदी अरब गलत कर रहा है? ठीक है, पहले अपने आप को देखें, अपने गिरेबान झांक के देखें, फिर आप किसी को बुरा कहें। अगर आप अच्छे हैं तो आप दूसरे को फिर बुरा अव्वल तो आप कह नहीं सकते हैं, क्योंकि आपका राइट नहीं कि किसी को बुरा कहें। हाँ, उनकी उनका जो भी इकदाम है उसकी आप कदर करें, उसको रिस्पेक्ट की निगाह से देखें। अगर आप खुद गलीज हैं, आप खुद पी रहे हैं, अगले को कहें बैन कहें, तो वो आपका, मैं यही कहूँगा, हिपोक्रेसी के अलावा कुछ भी नहीं है।
ये था।
तो दोस्तों ये था वीडियो। अब देखो यहाँ पर पाकिस्तानी और पूरी दुनिया के जो भी जितने भी मुस्लिम हैं वो कितने दोस्तों कह सकते हैं जो यहाँ पर ये बोल रहे थे नीच गलीच हैं कि <clears throat> अगर खुद पी रहे हैं तो उसको कितना लंबा चौड़ा इधर उधर के एग्जाम्पल दे के डिफेंड करेंगे। अरे जब तुम्हारे इस्लाम में वो हराम है तो हराम है, ये बाकी सारी बातें क्यों? सीधा बोलो कि हराम है, नहीं होना चाहिए, यहाँ भी नहीं होना चाहिए, वहाँ भी नहीं होना चाहिए। लेकिन क्योंकि इनको खुद को पीना है ना, तो अगर ये हराम बोल देंगे तो फिर ये खुद कैसे लुत्फ़ उठाएंगे। तो इन लोगों को इधर उधर की बकवास करनी है और इसके बाद फिर बोलेंगे कि हाँ ऐसा तो होना था, हाँ, बैन होना था, या तो पूरा बैन कर दो या पूरा खोल दो। पाकिस्तान में सब पीते हैं, ऐसा कोई नहीं है जो नहीं पीता है, सारे नशे करते हैं और <clears throat> शराब भी खूब पी जाती है। अब खुलेआम बिकती है नहीं बिकती है वो नहीं पता, ठीक है, लेकिन पीते हैं तो बिकती भी होगी, जाहिर सी बात है, कोई बनाता नहीं होगा घर पे। लेकिन इन लोगों का कहना क्या है भाई, देखो अब ये बोल रहे हैं कि वहाँ पर नहीं होना था, होना था। अरे वो तो देखो ओरिजिनल वाले मुसलमान हैं, ठीक है, उन पर तुम उंगली नहीं उठा सकते। और रही बात तुम्हारी, तो तुम तो वैसे ही कन्वर्टेड हो, तो तुम्हारा तो कोई ना सुनता है, फिर भी हम तुम्हारी वीडियो देख रहे हैं, तुम पर एहसान कर रहे हैं, ये मानो। और इसी के साथ दोस्तों यहाँ पर जहाँ तक शराब की बात है तो इन्होंने किसी तरीके से इसे इंडिया से नहीं जोड़ा, बहुत बड़ी बात है, नहीं तो कहीं ना कहीं से उठाकर इनकी हर एक चीज़ इंडिया पर आकर ख़त्म होती है। और अगर इनके इस्लाम पर कोई दूसरा कोई टिप्पणी कर दे, भले ही वो सही हो, तो किस तरीके से ये सरतन के जुदा के नारे लगाते हैं, किस तरीके से दंगा फैलाते हैं, वो दोस्तों देखने वाली बात है, हर जगह पर दुनिया में कहीं पर भी हो। लेकिन जब ये खुद करते हैं तो किस तरीके से डिफेंड करते हैं वो आप देख सकते हो। तो ये कितने बड़े दोगले होते हैं। मैं तो सोचता हूँ कि दुनिया भर के लोग क्यों उनको साइड लाइन नहीं कर देते कि इतने बड़े दोगले लोगों को क्यों इनके साथ यहाँ पर ये इस तरीके से करते हैं। कुछ कंट्रीज़ है जैसे सऊदीया वगैरह है। अब देखो सऊदीया वालों को पता चल चुका है कि तेल का जो खेल है वो लंबा नहीं चलने वाला है, बहुत जल्द वो ख़त्म होने वाला है। बिकॉज़ बहुत सारी कंट्रीज़ में जो इलेक्ट्रिक व्हीकल है उनको आगे बहुत ज़्यादा बढ़ाया जा रहा है, इंडिया में भी। और हाइड्रोजन पे जो हाइड्रोजन से रिलेटेड जितने भी मतलब हाइड्रोजन को भी फ्यूल की तरह यूज किया जा रहा है, और वो भी दोस्तों आप देख रहे हो सोलर को इंडिया में कितना प्रमोट किया जा रहा है। तो इसी तरीके से दुनिया भर में सभी लोग जो है पेट्रोल डीजल से ऊपर उठकर दूसरे रिसोर्सेज का यूज कर रहे हैं और इसमें सबसे ज़्यादा सोलर पर जो है ध्यान दिया जा रहा है, क्योंकि वो एक ऐसी एनर्जी है जो दोस्तों कभी ख़त्म नहीं होगी। मतलब जब तक पृथ्वी है तब तक वो ख़त्म नहीं होगी और उसका यूज लगातार किया जा सकता है। पेट्रोल डीजल ख़त्म होने की कगार पर है, इसीलिए जो सऊदीया है, यूएई है, वो इस तरीके के रूल ला रहे हैं कि वो दुनिया से कदम से कदम मिलाकर चल सके। इसी तरीके से दोस्तों वहाँ पर जितने भी डेवलपमेंट हो रहे हैं वो इसीलिए हो रहे हैं ताकि वहाँ पर टूरिस्ट जाएं, क्योंकि इनका पेट्रोल डीजल ख़त्म होने वाला है, तो इनकी जो जो कंट्री है वो टूरिस्ट के भरोसे चल सके। इसलिए आप देख रहे हो रोज़ रोज़ वहाँ पर बहुत सारी नई नई चीज़ें ऐसी बनाई जा रही हैं जो लोगों को लुभाएं। वैसे भी दुबई बहुत जाते हैं लोग, और इसके अलावा यूएई में बहुत जगह पर इस तरीके के डेवलपमेंट किए जा रहे हैं। और मंदिर भी वहाँ पर जो इतना बड़ा बनाया जा रहा है वो इसलिए बनाया जा रहा है because India और इंडिया में हिंदूज़ बहुत बड़ी संख्या में है और दुबई इतनी दूर भी नहीं है, तो लोग जाएं। जिस तरीके से लोग आसपास में जाते हैं, मालदीव्स जाते थे, अब उसका भी पत्ता कट गया है, और भी थाईलैंड वगैरह, जो मलेशिया, ऐसी जगह पर जो घूमने जाते हैं जो पास में पड़ते हैं और जहाँ पर इंडिया के अच्छे रिश्ते भी हैं, तो लोग को जाना ज़्यादा प्रेफर करते हैं। तो उसी लिस्ट में दुबई भी और यूएई वगैरह ये सब आना चाहते हैं। ऑलरेडी बहुत लोग जाते हैं, लेकिन और संख्या उसकी बढ़ाई जा रही है ताकि आगे इनकी जो पूरी कंट्री है वो चल सके टूरिस्ट के भरोसे। तो I hope कि दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। और इस्लाम में शराब हराम है, लोगों को पीना चाहिए नहीं पीना चाहिए, अगर आप इस पर अपनी कोई राय रखते हैं तो कमेंट बॉक्स खुला है, बेझिझक comment करो। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राम।